करनाटका में उनकी सरकार है जड़ा देखिए अभी तो दो साल हुए है क्या हाल करके रखा है वहाँ कॉंग्रेस के मुख्मंत्री उन पर जमीन गोटाले के आरोप लगे है जब इसकी जाँ चुरू हुई तो करनाटका के मुख्मंत्री हाई कॉट चले गए हाई कॉट ने भी उनको एक और डिन्दा मारा उन्होंने कहा कोई मदद नहीं होगी और कली हाई कॉट ने साथ साथ कहा कि चांच के आबेश सही है और चांच होनी चाहिए अब देखिए दो साल मुश्किल से हुए है आदत जाती नहीं है क्या हरियाना में इनको ये पाप करने का ठेका दे सकते हैं क्या हरियाना में उनको घुसने दे सकते हैं क्या आप ये गल्ती मत करना दस साल बार रहे तो सुधर गए होंगे ये सुधर सकते ही नहीं जी ये कभी नहीं सुधर सकते और भाईयो बैनो करना ठका में सिरफ जमीन गोटाले का ही मामला नहीं है वहाँ मेरे दलीत भाई बैन ये समझिए कॉंग्रेस पार्टी के अध्युष भी करना ठका से आते हैं दलीत समाच से हैं करना ठका में दलीतों के लिए जो फन था उस में भी कॉंग्रेस ने घोटाला किया वे ये वहाँ की कॉंग्रेस सरकार ने वहाँ के सीम ने विधान सभा में खुद इस बात को स्विकार किया है